हेलो फ्रेंड्स, Bioworld में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप लोगों का जो मोस्ट ऑफ क्वेश्चन हुआ करता था, जिसके लिए आज कुछ दिन से बराबर मैसेज आ रही थी, पहला क्वेश्चन था उनमें जो ज़्यादा स्टूडेंट से पूछा गया वो है Bihar paramedical 2021 का फॉर्म कब आएगा। सेकेंड नंबर पर जो मैसेज की संख्या रही है वो रही है कि थर्ड राउंड counselling या मॉप अप राउंड counselling होगी या नहीं होगी। और तीसरा जो मोस्ट क्वेश्चन था वो था कि अब जो है सरकारी कॉलेज में सीट बचा हुआ है, Paramedical स्टूडेंट जो 2020 में एग्ज़ाम पास कर चुके हैं उनके लिए जो है सीट बचा हुआ है या नहीं। ठीक है, तो इस वीडियो में तीनों क्वेश्चन को पूरा सही सही और डीपली जानकारी देने वाला हूं आप लोगों को। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा Bihar paramedical 2021 के फॉर्म के बारे में, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जो मैसेज किए थे और सबको मैं आंसर तो पॉसिबल नहीं था कि सबको मैसेज के द्वारा आंसर दे दूं, तो इसी के लिए जो है मैंने वीडियो बना दिया हूं। तो चलिए इसके लिए लेकर के चलते हैं आपको बीसीईसी के ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो ये आप दोस्तों देख रहे होंगे कि ये जो है बीसीईसी का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर जो भी एग्ज़ाम से रिलेटेड नोटिस आती है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर सारी की सारी नोटिस आती है। अगर कोई फॉर्म आया रहता है, नया कोई फॉर्म फिल करवाना होता है जो बीसीईसी के द्वारा एग्ज़ाम कंडक्ट की जाती है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक दिया हुआ है सेक्शन ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स। यहाँ पर जितने भी एप्लीकेशन फॉर्म आते हैं सारे के सारे आपको इसी सेक्शन में देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर फर्स्ट राउंड में देख रहे हैं wellness for IT CAT mop up round offline counselling. अभी जो है आईटीआई वाले जितने भी स्टूडेंट हैं उनका ऑफलाइन counselling जो मॉप अप के द्वारा होता है वो चल रही है, ठीक है, लेकिन उनको भी कोरोना की वजह से रोक दिया गया है। यहाँ पर आप इस रेड जोन में यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। Due to unavoidable reason counselling schedule of IT CAT 2020 second mop up round is keep on hold. यहाँ पर देख रहे हैं कि होल्ड कर दिया गया है, ठीक है। क्यों? क्योंकि कोरोना महामारी बढ़ गया। इसमें जो है स्टूडेंट कैसे यहाँ से जो है पटना के एस भवन में जाएंगे, क्योंकि ऑफलाइन counselling वहीं होती है, तो वहाँ पर जाकर के ऑफलाइन counselling करवाना होगा, लेकिन कोरोना के बढ़ते संक्रमण के कारण इसको रोक दिया गया है। तो अभी जो है फॉर्म आने की कोई चांस नहीं है। हाँ, ये कह सकते हैं हम कि मई के लास्ट तक में, ठीक, मई के लास्ट तक में फॉर्म ज़रूर आ जाएगी, ठीक है। मई के लास्ट से पहले ही फॉर्म आने की पूरी चांस रहेगी।
एक जानकारी आप लोगों की नॉलेज में दे दूं कि जो स्टूडेंट 2021 की पारामेडिकल का तैयारी करते हैं या तैयारी करना चाहते हैं तो उनके लिए मेरे चैनल Bioworld पर मॉर्निंग 10 बजे मंडे टू फ्राइडे क्लास होती है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके क्लास कर सकते हैं। साथ ही पेड कोर्स भी है जिनमें आपको संडे संडे टेस्ट होती है, चैप्टर वाइज नोट्स मिलती है। अगर आप चाहें तो उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चंस की ओर। दूसरा क्वेश्चन था, क्या थर्ड राउंड councelling या mop up counselling Bihar paramedical 2020 का होगा या नहीं होगा? तो चलिए उसके बारे में हम जानकारी देते हैं आपको। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, ये मैं बीसीसी के ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कोई नोटिस आपको यहाँ पर राइट तरफ नहीं दिख रहा होगा थर्ड राउंड या मॉप अप को लेकर के। यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी आईटीआई का चल रहा है जो कि बंद कर दिया गया या होल्ड कर दिया गया या रोक दिया गया है, ऐसा आप बोल सकते हैं उनको। क्यों? क्योंकि कोरोना का संक्रमण बढ़ते जा रहा है। और साथ ही आपके जानकारी में ये भी बता दूं कि आपका जो है थर्ड राउंड councelling होने की बहुत ही कम चांस है, ठीक है, बहुत ही कम चांस नहीं के बराबर है। चलिए अब जो है अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन था आपका, सरकारी कॉलेज में जो है सीट बचा हुआ है या नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड्स मिली जानकारी के अनुसार आप लोगों को बता दूं कि सेकेंड राउंड councelling तक सेकेंड राउंड councelling तक सीट जो है पूरी तरह से परिपूर्ण हो चुका है। इसीलिए सेकेंड राउंड councelling में आप लोग देख रहे होंगे कि अपग्रेडेशन का जो लोग गवर्नमेंट कॉलेज चूज किए थे उसका अपग्रेडेशन का ऑप्शन नहीं आ रहा था, ठीक है। अपग्रेडेशन में यस नहीं आ रहा था, डायरेक्ट उसको अपग्रेडेशन में जाके जो है डाउनलोड करना पड़ता था offer letter, admission offer letter, ठीक है। तो सरकारी कॉलेज में जो है सीट नहीं के बराबर बचा हुआ है। कुछ कॉलेज में जो है एक दो परसेंट सीट बचा हुआ है। लेकिन एक मैं बात बता दूं आप लोगों को कि मॉप अप राउंड होगा, लेकिन जितने भी प्राइवेट कॉलेज है सिर्फ उनके लिए, ठीक है, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज में सीट अभी है अवेलेबल। तो जो स्टूडेंट चाहते हैं कि प्राइवेट कॉलेज में मैं एडमिशन ले लूँ, मैं अपना कोर्स कंप्लीट कर लूँ इसी सेशन में, गवर्नमेंट के चक्कर में नहीं रहना है, तो वो लोग एडमिशन के लिए जो है वेट कर सकते हैं। आपका थर्ड राउंड या मॉप अप बोल सकते हैं उसको, वो होगा, लेकिन वो प्राइवेट कॉलेज के लिए होगा, गवर्नमेंट में सीट नहीं के बराबर बचा हुआ। ठीक है दोस्तों, तो जो जानकारी अभी तक मेरे पास आई हुई थी इसी को लेकर के मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बनाया। थोड़ा लेट से मैं बनाया मानता हूँ, लेकिन सारी जानकारी इकट्ठा करने में थोड़ा सा वक्त लगता है। थोड़ा सा मैं भी देख रहा था सिचुएशन को कि आगे क्या हो रही है, क्या हो सकती है, ठीक है, इसीलिए आप लोगों के सामने वीडियो आने में लेट लगी। और आप लोगों से एक अनुरोध है कि इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कर दीजिए, ताकि उन सारे स्टूडेंट को जिनको फॉर्म के बारे में जानकारी चाहिए, जिनको थर्ड राउंड councelling का वेट करके वो अपने पढ़ाई को रोके हुए हैं कि थर्ड राउंड होगा उसमें देख लेंगे, उसके बाद पढ़ाई स्टार्ट करेंगे, तो उनसे मैं कहना चाहूँगा प्लीज़ अगर आपका नंबर 180 से नीचे है तो प्लीज़ आप मत वेट कीजिए, आप स्टडी पे ध्यान दीजिए। अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज लेनी है तो, अगर प्राइवेट लेनी है तब तो कोई बात नहीं, अगर गवर्नमेंट लेनी है तो आप पढ़ाई स्टार्ट कर दो। आपको नेक्स्ट 2021 वाला एग्ज़ाम देना है और उसमें अच्छा नंबर लाना है, ठीक है, क्योंकि थर्ड राउंड में गवर्नमेंट सीट बचा हुआ नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट जानकारी के साथ। तब तक इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो भी न्यू स्टूडेंट जो तैयारी करना चाहते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके मॉर्निंग 10 बजे लाइव क्लास करें।